प्रणाम और स्वागत है आप सभी का विश्वशांती दर्शन चैनल पर चैनल के इंस्पिरेशन है विश्वधर्मी प्रोफेसर डॉक्टर विश्वनात कराच सर इस चैनल के माध्यम से हमने शोमैन राज कपूर जी के बर्द सेंटेनरी येर को मनाने का एक अधवित्य अधनाज अपनाया है आगे बढ़ने से पहले मैं बात करना चाहूंगी पिछले एपिसोड की जहां एक ग्रूप ऑफ डॉक्टर्स ने राज कपूर जी की बर्द सेंटेनरी सेलिब्रेशन के सम्मान में फिल्म जाकते रहो का प्रसिद्ध गीत जिन्दगी ख्वाब है को हमें गाकर सुनाया था मैं बात कर रही हूँ ट्यूनिंग फोक्स के डॉक्टर अनील की पेश है ट्यूनिंग फोक्स द्वारा अगला परफॉर्मन्स जो है श्री 420 फिल्म से मुड्मुड केना देख लेकिन गीत चुरू करने से पहले जानते हैं एक ट्रिव्या माया जो फिल्म स्री 420 में नादिरा द्वारा निभाया गया एक किरदार है वास्तविक जीवन में धुम्रुपान नहीं करती थी लेकिन इस फिल्म में उनके कैरेक्टर को निभाने के लिए उन्हें सिगर्ट पीनी पड़ी उनका ओन स्क्रीन धुम्रुपान करने का अंदास बहुत जल्द लोगों के लिए एक फैशन स्टेटमेंट बन गया था मुड़ मुड़ के ना देख मुड़ मुड़ के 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 जिन्दगानी के सफर में तू आखेला ही नहीं है हम भी तेरे हम सफर है जिन्द ना ने के सफर में तू आखे जाही नहीं है हम भी तेरे हम सफरे मुड्मुड के ना देख मुड्मुड के मुड्मुड के ना देख मुड्मुड के मुड्मुड के ना देख ऐसा माना जाता है कि मुड्मुड के ना देख गाना आशा भोसले जी का पहला बॉलिवूड हिट सॉंग था श्री 420 वो आखरी फिम थी जिसमें नर्गिस ने राज कपूर द्वारा निर्देशित फिल्म में लीड रोल किया था मुडमुड के न देख गाने में नादरा का कॉस्ट्यूम इतना बॉड़ी फिटिंग और टाइट सिल दिया गया था कि वो उस गाने के शूटिंग के दौरान ब्रेक्स में बैट भी नहीं पा रही थी मुडमुड के ना देख मुडमुड के मुडमुड के ना देख मुडमुड के मुडमुड के ना देख मुडमुड के जिंदगानी के सफर में तू अकेला ही नहीं है हम भी तेरे हम सफर है है। जितवानी के सपर में तू अखिला ही है। हम पे तेरे हम सपर है। Thank you, thank you. Hello, thank you so much. Just imagine this song without the chorus. Please put your hands together for our very good chorus artists, Suchitha Dalviji and Sulwha Samanji. They both are artists in their own right and have been gracious enough to stand here for chorus for us. Thank you so much, we really appreciate that. This song was written by Swargir Shailindri Ji. I hope you will hear this song by listening to this song. Like Dr. Saili and Dr. Sanjay came to this song. This was a great performance for tuning folks. With that, we will see a new song from the next episode and related to some interesting trivia. Until then, subscribe and keep watching Vishu Shanti Darshan. . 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